गुड आफ्टरनून क्लास आज का हमारा टॉपिक है ट्रांसलेटर ठीक है? ट्रांसलेटर का यूज़ क्यों पड़ता है? मैं बताई थी, हम लोग लैंग्वेजेस पढ़ रहे थे ना लास्ट वीडियो में तो उसमें बताई थी कि ट्रांसलेटर का यूज़ क्या है, ठीक है? ट्रांसलेटर का यूज़ क्या है? ट्रांसलेटर क्या करता है? किसी पर्टिकुलर लैंग्वेज को किसी दूसरी लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। बट कंडीशन क्या होना चाहिए कि जो कन्वर्टर है या जो ट्रांसलेटर है उसको दोनों लैंग्वेज आना चाहिए। मैंने एग्जांपल देके बताया था, जैसे आप क्या कर रहे हो, आपको हिंदी और इंग्लिश आती है, आप सपोज़ क्या चले गए साउथ इंडियन साइड चले गए, ठीक है, साउथ वाले लोग को हिंदी नहीं आती, ठीक है, और उनको क्या आती है, फॉर एग्जांपल कन्नड़ आ रहा है या तेलुगु आ रहा है, तो आप तो वो नहीं समझोगे, तो आपके पास कोई थर्ड पर्सन होना चाहिए आपकी हिंदी को तेलुगु लैंग्वेज में ट्रांसलेट करने के और उनकी जो तेलुगु है आपको हिंदी में ट्रांसलेट करने के लिए। सेम उसी सेंस में आपका कंप्यूटर वर्क करता है। कंप्यूटर किसको समझता है? लो लेवल लैंग्वेज को समझता है, और हम लोग किसको समझते हैं? हाई लेवल लैंग्वेज को समझते हैं। तो एक ट्रांसलेटर होता है या एक क्या होता है, प्रोग्रामर होता है, ठीक है, या जो ये क्या है आपका ट्रांसलेटर है, ये क्या करता है, हाई लेवल लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है और लो लेवल लैंग्वेज को हाई लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करने का काम करता है। ठीक, इतना समझ में आया? यही इसका इम्पोर्टेंट रोल है। अब इसमें क्या होते हैं, दो टाइप के होते हैं। कौन से दो टाइप के ट्रांसलेटर होते हैं? एक होता है आपका इंटरप्रेटर और दूसरा होता है क्या, कंपाइलर। देखो दोनों ट्रांसलेटर हैं, अगर दोनों सेम फंक्शन परफॉर्म कर रहे हैं, दोनों ट्रांसलेट करने का काम कर रहे हैं, तो दोनों में कुछ तो डिफरेंस होगा, तभी तो मैं दो दो ट्रांसलेटर यूज़ कर रही हूँ, अदरवाइज़ मैं एक ही ट्रांसलेटर का यूज़ करती। तो दोनों में क्या डिफरेंस है वो आज हम जानेंगे। ये भी ट्रांसलेटर है, ये भी ट्रांसलेटर है, ये दोनों ट्रांसलेटर हाई लेवल लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करते हैं। तो पहला वाला जो है आपका क्या, इंटरप्रेटर, वो क्या करता है, कोई भी स्टेटमेंट है उसको लाइन से क्या करता है, ट्रांसलेट करता है। कैसे? लाइन बाई लाइन, ठीक है। जैसे आपका एक दो तीन चार, चार लाइन है यहाँ पे मैं लिखी हूँ, तो इस फोर लाइन को पहले लाइन में जो लिखा है उसको क्या करेगा, पहले लाइन को देखेगा कुछ एरर है कि नहीं, कुछ गलत लिखा है क्या, पर्टिकुलर सिंटेक्स को फॉलो कर रहा है कि नहीं। अगर ये लाइन सही होगी तब वो क्या करेगा, नेक्स्ट लाइन में स्विच करेगा, ठीक। फिर यहाँ चेक करेगा ये वाली लाइन सही है कि नहीं। अगर कुछ फॉल्ट है इस लाइन में तो वो दो आगे की लाइन को रीड नहीं करेगा जब तक आप इस लाइन के एरर को क्या नहीं करोगे, करेक्ट नहीं करोगे। आ रहा है समझ में? तो what is the use of interpreter? It translate the high level language into low level language line by line, ठीक। और क्या करेगा, लाइन बाय लाइन ट्रांसलेट करने के बाद तब तक ये नेक्स्ट स्टेटमेंट में स्विच नहीं करता है जब तक आपका क्या हो, जो प्रीवियस स्टेटमेंट है वो क्लियर ना हो या एरर फ्री ना हो। आइए समझ में?
सेकेंड प्रॉपर्टी इसकी क्या है, ये तो समझ आ गया। सेकेंड प्रॉपर्टी क्या है, देखो ये लाइन से स्टोर करता है और हर लाइन के यही काम रिपीट करेगा। यहाँ भी लाइन से ये पहले चेक करेगा, ठीक है, तब दूसरे में, यहाँ चेक करेगा तब तीसरे स्टेटमेंट में, यहाँ चेक करेगा फिर चौथे स्टेटमेंट में। तो ये हर चीज़ मतलब हर लाइन के लिए क्या कर रहा है, वही स्टेप रिपीट कर रहा है। इट मीन्स क्या होता है, ये जो इंस्ट्रक्शन होता है वो स्टोर करके नहीं रखता है। कौन? इंटरप्रेटर। ठीक, आया समझ में ना कि ये क्या करता है, स्टोर करके नहीं रखे रहता है। अब ये स्टोर करके नहीं रखता तो इसके लिए मेमोरी की ज़्यादा ज़रूरत है क्या? नहीं, तो लेस मेमोरी क्या होती है इसमें रिक्वायर्ड होती है। किसमें? इंटरप्रेटर में। आया समझ में? और इंटरप्रेटर जैसे कौन सा लैंग्वेज यूज़ करता है, बेसिक जो लैंग्वेज है ना, इसमें आप अगर कोडिंग करोगे तो इंटरप्रेटर क्या करते हैं, अपने आप एक्टिवेट हो जाता है और पूरे स्टेटमेंट को लाइन से फिर रीड करते हैं और आपको क्या करते हैं, आउटपुट प्रोवाइड कराता है। अभी दूसरा देखते हैं क्या, कंपाइलर। अभी एक समझ आ गया ना, दूसरा अपने आप समझ आ जाएगा। ये लाइन से एग्जीक्यूट करता है तो कंपाइलर क्या करेगा, it translate the whole language at once और एट अ टाइम। पूरे जो स्टेटमेंट है वो क्या करेगा, एट अ टाइम लेता है। ठीक है, ये लाइन से लेता था, ये whole statement at a time एक ही बार में लेगा। ठीक, और फिर ट्रांसलेट करता है। जैसे आपका चार लाइन है, ठीक है, वन टू थ्री फोर, ये सबको रीड किया, पहला वाला तो ठीक है, दूसरा ठीक है, फॉर एग्जांपल तीसरे वाले लाइन में एरर है तो यहाँ पे मैसेज दिखाएगा क्या, कि error in line number third, ऐसा करके। आया समझ में? तो ये किसका काम है, कंपाइलर का काम है। दूसरा, ये स्टोर नहीं करता तो ये क्या करेगा, स्टेटमेंट को स्टोर करके रखे रहेगा। तीसरा क्या है, देखो इसमें मेमोरी कम ज़रूरत पड़ती है तो ये स्टोर करते हैं, तो ऑब्वियसली इसको मेमोरी की ज़रूरत पड़ेगी या हाई मेमोरी की ज़रूरत पड़ेगी, है ना, तो मेमोरी रिक्वायर्ड। इतना समझ आया बेटा? ठीक है, और ये इसका लास्ट में एग्जांपल बता देती हूँ कि इसका हाई क्या बोलते हैं, कंपाइलर का क्या है एग्जांपल आपका, सी है, सी प्लस प्लस है, और जो कोबोल हैं वो किसके एग्जांपल हैं आपके, कंपाइल कंपाइलर इसमें इन तीनों लैंग्वेज में यूज़ होते हैं। ठीक, तो ये आज का क्या हो गया आपका, इस टाइप से फर्स्ट चैप्टर जो है ख़त्म हो गया। Okay, thank you class.